अजकल की भागदोर भरी जिंदगी में कई लोगों को कमर दर्थ या पीट दर्थ से ऐसी समस्या होने लगी हैं। बुजूर्गी ही नहीं कम उम्र के लोग भी कमर दर्थ से परिशान रहते हैं। कमर दर्थ से आपको जुकने तक की परिशानी भी हो सकती है। शरीर में अकडन आपके हर काम को प्रभावित करती है। दिन पर एक ही जगे पर बैटे रहने से भी ये समस्या हो जाती है। अगर आप भी कमरदर्द की समस्या से परेशान हैं और इससे चुटकारा पाना चाते हैं तो मेरे साथ इस वीडियो में लाच्ट तक बने रही है। क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसे उपाई बताने जा रही हूँ जो आपके कमरदर्द की समस्या को खत्म कर देगा। कमरदर्द को दूर करने का पहला उपाई है सेंधा नमक कमरदर्द को कम करने में काफी मदत करता है। इसके लिए आप खोड़ा सा सेंधा नमक लेकर उसे गर्म पानी में मिला लें। अब इसमें एक तॉलियो को डुबोएं और फिर उसे अच्छे से निचोड़कर प्रभावित जगे पर लगाएं। ऐसा करने से आपके कमर दर्द में राहत मिलेगी। इसके अलावा भी आप दो कब सेंधा नमक को अपने नहाने के टब में मिलाकर इस्तमाल कर सकते हैं। इससे आपको काफी आरम मिलेगा। दूसरा उपाय है दूद। दूद में केलसियम के भरबूर मातरा होती है जो आपके शरीर को मजभूत बनाती है। दूद आपके कमरदर्द को रोगने में मददकार साबित होता है। इसलिए अपने कमरदर्द को दूर करने के लिए लो जाना दूद का सेवन जरूर करें। अगर आपको खाली दूद पीना पसंद नहीं है तो आप इसके सौध को बढ़ाने के लिए इसमें सहेद भी मिलाकर पी सकते हैं। इसके अलावा भी आप गर्म दूद में खसकस पाउडर और चीनी को बराबर मातरा में मिलाकर पूरे दिन में दो बार ले सकते हैं। इसके सेवन से आपके कमरदर्द में काफी आरा मिलेगा। कमरदर्द को दूर करने का तीसरा उपाए है हल्दी। पीड दर्द का इलाज करने के लिए जैतुन का तेल भी बहुत फायदेमन माना जाता है इसके लिए आप रात को सोने से पहले जैतुन के तेल को गुंगुना करके अपनी कमर पर मालिस करें और इसे ऐसे ही रात भर लगा रहने दें इस उपाई को रोजाना करने से आपके कमर दर्द की समस्य जड़ से खत्म हो जाएगी अब है आखरी पांचवा उपाय अद्रक कमर दर्द को दूर करने के लिए अद्रक एक अच्छा उपाय साबित हो सकता है इसके लिए आप एक अद्रक के टुकड़े को पीस लें और एक कप पानी में डालें अद्रक के पानी के स संदाई हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अपनी राय हमें कमेंट वॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद